So hello everyone, welcome to Study Reconnect and today we are going to discuss important physics question. तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि the first model of atom in 1898 was proposed by. सबसे पहला एटम का मॉडल किसने प्रपोज किया था? तो सभी जानते हैं जे जे थॉम्सन ने किया था। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following has minimum wavelength, इनमें से सबसे मिनिमम वेवलेंथ किसकी है? तो वो है गामा रे की। ये देखिए, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होगी उसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी। तो गामा रे की फ्रीक्वेंसी सबसे हाई है और वेवलेंथ सबसे कम है। अब देखिए गामा रे के बाद में कौन सी रे आती है? तो गामा के बाद में आती है एक्सरे आती है, और एक्सरे के बाद में आती है यूवी रे, और उसके बाद में आती है विजिबल रे। तो इनको ध्यान में रखिए आप, इनकी ये वेव, इसमें वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है। जैसे कि अगर आप लेफ़्ट से राइट की तरफ चलोगे तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज़ होती जाएगी, मतलब गामा की हो जाएगी, फिर एक्सरे की हो जाएगी, उसके बाद में यूवी रे की हो जाएगी, और वेवलेंथ, वेवलेंथ इंक्रीज होती जाएगी। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। Which of the following has maximum penetrating power, तो ये भी किसकी है? तो ये भी गामा रे की है। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, देख ले, देख लीजिए। Which of the following is called heat radiation, heat radiation किसे बोला जाता है? तो वो बोला जाता है इंफ्रारेड रेडिएशन को। ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है यहाँ पे, पढ़ लीजिए आप। अब आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। तो ये है स्टेटमेंट फर्स्ट दिया हुआ हमारा, all electromagnetic wave travel through vacuum with different speed. ठीक है, अब सेकंड स्टेटमेंट है कि the wave differ considerably in their model mode of interaction with matter. तो इनमें से पूछा है कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है सेकंड, मतलब ओनली सेकंड करेक्ट है, फर्स्ट रॉन्ग है। फर्स्ट रॉन्ग क्यों है? क्योंकि ये ये डिफरेंट नहीं होती, इनकी डिफरेंट स्पीड नहीं होती, वैक्यूम के अंदर सेम स्पीड होती है सभी की ऑलमोस्ट। ये एक्सप्लेनेशन यहाँ पे देख लीजिए। सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर हो जाएगा D, only statement second is correct. Next पे चलते हैं अब। From Maxwell's hypothesis a charging electric field give rise to, तो ये मतलब एक चार्जिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होता है तो किस, कौन सा चार्ज बढ़ता है? तो देखो हमें पता है कि जैसे इलेक्ट्रिक ये वायर के अंदर से अगर करंट फ्लो कर रहा है तो यहाँ पे आसपास मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, तो एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। यही है इसका आंसर। ये बाकी एक्सप्लेनेशन है और ये सोर्स है, यहाँ से आप कुछ ज़्यादा पढ़ना हो तो वो पढ़ सकते हैं। In optical fibre the refractive index of core is, अब ऑप्टिकल फाइबर के अंदर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ कोर क्या होती है? तो वो greater than that of cladding होती है। ये एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है यहाँ पे, ये आप देख लीजिए क्योंकि ये एक रिवीजन वीडियो है। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। Air bubble in water behave as, जो आपने देखा होगा पानी के अंदर बुलबुला होता है बबल सा, तो वो कि कैसे बिहेव करता है, मतलब कन्वेक्स लेंस होता है, कनकेव लेंस होता है, तो क्या होता है, तो वो होता है कन-, कनकेव लेंस, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब ये पिछले क्वेश्चन का यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। तो देखो ये inside water the air bubble behave like concave lens, the concave lens are also known as diverging lens. अब इसको ध्यान में रखिए आप कि कनकेव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस भी बोला जाता है, ठीक है। कनकेव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस भी बोला जाता है। और ये ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं स्टेटमेंट के अंदर कि कौन सा कन्वर्जिंग लेंस है, डाइवर्जिंग लेंस कौन सा है। फिर कनकेव क्या हो गया हमारा, डाइवर्जिंग लेंस हो गया। The air bubble is sphere with convex surface and when light reaches it the light reflected with the water as an concave lens. Next पे चलते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन हमारा कि infrared wave are sometime referred to as heat wave, ठीक है। फिर आता है कि, अ, water molecule present in most material readily absorb infrared red. तो ये दोनों ही स्टेटमेंट हमारे करेक्ट हैं, आंसर हो जाएगा हमारा ए पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये पिछले क्वेश्चन का यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। अधिक जानकारी के लिए आप एन सी ई आर टी के चैप्टर 8 के पेज नंबर 282 पे देख सकते हैं, ट्वेल्थ क्लास की। नेक्स्ट पे चलते हैं। In the formation of a rainbow the light from the sun on water droplet undergoes. तो किस कारण कहाँ से क्या होती है, तो उसके अंदर डिस्पर्जन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन दोनों होता है। अब देखते हैं इस पर। तो देखो, जो रेनबो बनती है ना उसके अंदर तीनों इफेक्ट आते हैं, किसके, डिस्पर्जन, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन, ठीक है, इसको ध्यान रखना आप। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। The ultra high frequency band of radio wave in electromagnetic wave is used in. ये अल्ट्रा हाई पूछा गया है तो कन्फ्यूजन मत हो जाना, इसका आंसर होगा बी बी होगा सेलुलर फोन कम्युनिकेशन, मतलब जो सेल फोन में हम कम्युनिकेशन करते हैं उसके अंदर अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी यूज ली जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। ये यहाँ पे दिया हुआ है कि cellular phone use radio wave to transmit voice communication in ultra high frequency. Next पे चलते हैं। When a ray of light enter from one medium to another medium then which of the following does not change. देखो ये सपोज कीजिए ये वाटर है, आ, ये यहाँ से आ रही है और ये यहाँ पे दूसरा मीडियम है कोई, ये मतलब समझ लो कि पानी के अंदर से ये गिलास है, गिलास से लाइट यूँ आ रही है और पानी का गिलास है ये कांच का, और फिर ये इधर आ रही है, ठीक है। तो कौन सी चीज़ चेंज नहीं होती इनमें से, तो वो होती है फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, वेवलेंथ, स्पीड, एम्पलीट्यूड दोनों सारी चीज़ें चेंज हो जाती है, लेकिन फ्रीक्वेंसी कभी भी चेंज नहीं होती। ये देखिए, when a wave travel from one medium to another the amplitude, wavelength, velocity and intensity change but frequency does not change, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखिए, फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं होती, बाकी तीन चेंज हो जाती हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following electromagnetic wave is used in medicine to destroy cancer cell. तो I think ये तो सबको पता होगा, गामा रे को यूज किया जाता है मेडिसिन के अंदर कैंसर ट्रीटमेंट के लिए। अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो Which of the following form a virtual and erect image for all position of the object. तो वर्चुअल और इरेक्ट इमेज कौन सा बना जा, बनाया, बनाता है इनमें से? तो देखो कनकेव तो लेंस होगा और कन्वेक्स मिरर होगा, बोथ ए एंड सी। ये इमेज वाली आप एक बार टेबल देख लेना एनसीईआरटी के अंदर, ये यहाँ पे दी हुई है इस पेज नंबर पे, शायद नहीं दिया हुआ इसमें। चैप्टर नाइन ट्वेल्थ की फिजिक्स की एनसीईआरटी के अंदर देख लेना, इनसे क्वेश्चन आते हैं, कई बार पूछे गए हैं प्रीवियस एग्जाम में। इसको ध्यान रखिए, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज कौन सा बनाता है, तो कनकेव लेंस है और कन्वेक्स मिरर है। कनकेव लेंस और कन्वेक्स मिरर कौन सी इमेज बनाएगा, virtual and erect image. Next पे चलते हैं अब। तो ये है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कैरी एनर्जी, इलेक्-, क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एनर्जी कैरी करती है? तो बिल्कुल हाँ, एनर्जी तो लगती है, तभी तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो पाती है। फिर है कि, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ट्रांसपोर्ट मोमेंटम, तो ये भी सही है, दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, बाकी की एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दी हुई है। नेक्स्ट पे चलते हैं अब। Electromagnetic wave are transverse in nature is evident by, मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो ट्रांसफर, तो ये कैसे पता किया जाता है, तो ये पोलराइजेशन के थ्रू, ठीक है। Only transverse wave can polarise, जो ट्रांसवर्स वेव होती है वही पोलराइज्ड होती है बस, ठीक है, इसको ध्यान रखिए। नेक्स्ट पे the rotation of earth about its axis, जो अर्थ अपने रोटेशन पे घूमती है तो वो कौन सा मोशन है, तो वो है पीरियोडिक मोशन, ठीक है। आ, ये पिछले पीरियोडिक मोशन के बारे में ये थोड़ा सा यहाँ पे दिया हुआ है इन्फॉर्मेशन कि it is periodic motion but not simple harmonic motion because it is not, not to and fro about a fixed point, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं अब। H we go from equator, अब देखो ये, अ, ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन है और ये फिजिक्स का भी क्वेश्चन है, दोनों का है। ये ज्योग्राफी की बुक में भी देखने को मिल जाएगा, फिजिक्स में के अंदर भी। फिजिक्स के अंदर ग्रेविटेशन के कारण आ जाता है और ज्योग्राफी के अंदर लोकेशन के कारण। तो देखो जब हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं तो हमारा वेट क्या होगा, ग्रेविटी इक्वेटर पे ज़्यादा होती है या पोल पे ज़्यादा होती है, तो वो होती है पोल पे ज़्यादा होती है और इक्वेटर पे कम होती है। तो जब हम इक्वेटर पे जाएंगे तो ग्रेविटेशन क्या होगा, तो वो ज़्यादा होगा, इसलिए हमारा, अ, जो, अ, वेट है वो थोड़ा सा ज़्यादा फील होता है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं अब। ध्यान रखिए इक्वेटर से अगर हम पोल की तरफ जाएंगे तो ग्रेविटेशनल फोर्स इंक्रीज होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which property of an electromagnetic wave depend on the medium in which travelling. जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो किस प्रॉपर्टी पे डिपेंड करती है मीडियम की, तो वेलोसिटी पे। नेक्स्ट पे चलते हैं। आ, अब ये देखो ये भी काम करता है, velocity of wave in a vacuum is termed as speed of light which is assumed at three into one zero eight metre per second, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, ये लास्ट क्वेश्चन है शायद हमारा, हाँ ये लास्ट है। Electron, electrons in the atom are held to the nucleus by, जो इलेक्ट्रॉन होते हैं एटम के अंदर वो, आ, कौन सी फोर्स के द्वारा जुड़े हुए होते हैं, तो वो है कूलम्ब्स फोर्स, ठीक है। द, अब the nucleus electron system being charged object interacted by Coulomb's law of force, ठीक है।
So that's all for today. एक वीडियो और आएगी कल फिजिक्स के ही क्वेश्चन के ऊपर, तो इसको देख लेना आप। सो thank you everyone, और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.